कानपुर के कोहना थाना छेतर में उस वक्त हरकंप मच गया जब एक यूबक ने शराब पीने के दोरान दोस्त की गोली मार कर हत्या कर दी आपको बता दे कि ये पूरा मामला भैरफ घाट के पास का है जानकारी के मताबिक कुछ लोग शराब पी रहे थे शराब पीने के दोरान उनके बीच कहा सुनी होने लगी विवाद इतना बढ़ गया कि नौबत गोली बारी तक पहुच गई और देखते देखते एक शक्स की गधना यह हुई है कि वही तीन बज़े ललका लेकर आया साब तो उसने साब गर में सो रहते तो उसने पिष्टल से गोली चलाई तो साब जी पिष्टल से गोली चलाई तो साब जी चला एंगर से उठके आये तो हमको आवाज सनाए पली, तो हम साब जी नीचे उतरे, तो साब जी भाग रहा था, तो हमने साब जी उसको पकल लिया, तो साब जी उसको भागने ने दिया, तो ये साब जी भाग ने पाया, तो साब जी उसको हमने पुलिस को दे दिया, साब जी, कहां पे गोली मारी थी, वही पुलिस ने हत्या रोपी को मौके से गिरफ़तार कर लिया, बताया जा रहा है कि वहाँ मौझूद करमचारियों ने हत्या रोपी विपिन निगम को पकड़ लिया और पुलिस को सौप दिया. पर चीटा कसी किया करते थे, जिसको ले करके वहाँ मौके पर ही उनकी मृत्ति हो गई, पुलिस बलद्वारा और जनता के सहयोग से वही मौके पर ही उनकी ग्रिफ़तार कर लिया गया, खोका कार्तूस और अवैज किस्टल बरामत कर ली गई है, बैधानी करवाई की जा रही है और जेज बोड़ी को पीम के लिए भेज़ दिया गया.